कि अजय कि है अजय कि है ग्राफ लोगे बॉइल स्नॉ के बाद बॉइल स्फॉप कि हमने 안-nay what तर भॉआफ नो थिंद पर ग्राफ के मैं मैं तोम थने प्लॉआ शुन फ़ूने तरफ्ट कि रहें हैं और इसे द Delo ग्राफ लाइन कैसा होगा यह देखना है तो P versus B हमने Boyle's law के लिए ग्राफ बनाना है तो Boyle's law के equations को ध्यान में रखो विटा कि Boyle's law का equation क्या था हमारे पास P inverse proportional to V तो P is equal to constant into 1 by V तो PV is equal to constant यह था एक्वेसान हमारे पास अब देखोआ कि मुझे चाहिए P versus V का ग्राफ तो अगर मुझे P versus V का ग्राफ चाहिए तो P और V का देखोआ PV is equal to constant मुझे P और V का ग्राफ चाहिए P Y axis पे है V X axis पे है तो क्या यह PV is equal to constant को मैं ऐसा लिख सकता हूँ X Y is equal to constant भोलो भोलो X axis पे V है Y axis पे P है तो XY constant वाले एक वेसन है मैंने क्या बोला था आपको कि वो कैसा ग्राफ होगा Rectangular Hyperbola होगा और अगर Rectangular Hyperbola होगा तो P versus V का ग्राफ यहाँ क्या होगा पिटा रेक्टाबलर Hyperbola Now, वैसे ही यो सारे तो तीन कॉंसेट बगाएं तीन कॉंसेट पर ही सारे ग्राफ कर लो गया और किवेस्टी के सारे ग्राफ हो जाएंगे इनकाएं अब P versus 1 by V तो P versus 1 by V यहाँ देखो यह एक वेसन बनता है P is equal to constant into 1 by V तो P और 1 by V का एक पॉइंट देखुआ क्या यह Y is equal to MX वाले format पे है देखो आप Y axis पे P और X axis पे 1 by V है तो Y is equal to MX का मैंने क्या बोला है कि graph will be a straight line originated from origin अब यहाँ बताओ आप PV versus P मैंने क्या बोला था कि PV constant है इसका मतलब है कि P change होगा तो V change होगा V change होगा तो P change होगा बर्ट प्रोड़क्ट of this P and V will be fixed होगा P change हो सकता है मतलब यह जो graph line होगी क्या यह perpendicular to PV होगा because in this situation PV is fixed P may vary P change हो सकता है लेकिन PV change नहीं होगा समझ में आरी बात clear है अब देखो यहाँ मैं बोलू तो वैसे ही जैसे P vary किया PV constant है वैसे ही यहाँ PV constant होगा V vary खरेगा तो यह PV का perpendicular होगा ठीक है इसका बता हो जरा वाइल स्लोग की बात करेंगे तो temperature भी constant और PV भी constant तो PV भी constant और temperature भी constant करना है यह कोई concept नहीं यह direct होगा तो यहां आए रचेक डॉट कि युकि डॉट होगा तभी आप एक सेक्सिस होगा एक सेक्सिस कर सकते हैं तो PV वरसेश टी का ग्राफ होगा प्राइब डॉट ना लॉट वरसेश लॉट वी तो पी और वी का देखो आप पी और वी का एक प्रेसन हमाले पास क्या है पी और वी का एक प्रेसन है हमाले पास पी वी इस एक्वल टू अब देखना ज़रा चाहिए को मांगो मैं के माले का एंगी लॉट साइट्स दोनों साइट्स लॉट ले पर यह क्या हो जाएगा लॉट पी प्लस लॉग भी इस एक्वल टू कॉन्स्ट अब लॉट क्या बन गया मुझे लॉट्पी वरसेस लॉट बी का ग्राफ चाहिए तो इसको log P और log V वाले एक क्वेशन में लेके जाओ, क्या यह हो सकता है, log P इसकल तो constant minus log V, चेक करो ज़एदा, किस equation पर आ रहा है है, क्या यह रहा है, यह रहा है, y इसकल तो c minus mx पे, जहां पर m की value हो गई, 1x हो गया, log V और y हो गया, log T, तो n slope है, slope है negative, slope है negative, तो इस case में जो हमारा graph plot होगा, log P versus log V का, वो graph होगा हमारा कुछ ऐसे, slope negative, clear होगी यह बात है, ठीक है, अब log P versus log 1 by V का देखो, तो log P versus log 1 by V का मतलब, मैं इसको तोड़ा मिठाता हूं यहां से, log P versus log 1 by V का मतलब आप इसको लेके चाएं, यह constant है, constant को मैं के ले सकता हूं, P is equal to K into 1 by V, इसमें log में दोनों साइट ले लो, तो क्या होगा यह, log P is equal to log K dash, log K and plus में log 1 by V, दिख सकते हूं, और log K को मैं दूसरा constant K dash ले सकता हूं, यह कुछ equation समझ में आ रहे नहीं आ रहे हैं यह बताओ, log X Y, log X plus log Y, अचा एक चीज़ और जो कादू बिटा रहे हैं, कि यह gases straight to lecture पढ़ते रहेंगे, आप log का एक अगर lecture में ने बनाया है, that will be uploaded soon, तो उसको आप देख लिजेगा, इस lecture के पहले ही वो lecture आपके upload हो जाए, तो आप उसको देख लिजेगा, उसको जरूर अच्छे से समझ लिजेगा, तकि यह log वाले format में आप ना फस है, so log P is called to K dash plus log 1 by B, तो किस equation पे जा रहा ही है, Y is equal to C plus MX पे जादर बिटा, तो इस equation में भी graph line जैसा हो जाएगा, इस straight line होगा, और इस ना प्रोडिशनेटेट फ्रॉम हो जाएगा, अब यहां देखो log PV वर्स लॉग P, ऐसा ही कुछ होने वाल है, PV एबर constant है, तो log PV भी constant होगा, log P valuable होगा, तो यह कुछ graph ऐसे ही जाएगा, लॉग P भी है, तो यह भी graph कुछ ऐसे ही जाएगा, यह भी क्या हो जाएगा, dot हो जाएगा, और जैसा log का graph होता है, बिटा, वैसा ही natural log का graph होता है, यह अपने दिमाज में fit रहिएगा, log P versus log P, natural log P, natural log P, ऐसा ही कुछ graph होना है, ऐसा ही कुछ graph होना है, कि मैं ऐसे चीज़ लिखा हुआ हूँ, ऐसे ही कुछ graph होना है, ऐसे ही कुछ graph होना है, यह भी dot होना है, तो यह सारे graph हो गए, Boyle's law of K, copy करो,